हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के chapter cell structure and functions का टॉपिक parts of cell को करेंगे कंटिन्यू। इस टॉपिक में प्रीवियस सेशन में मैंने आपको सिखाया था प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में। मैंने आपको बताया था कि किसी भी सेल को एनक्लोज या सराउंड करने वाली जो आउटर मोस्ट मेम्ब्रेन है वो कौन होती है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन, जिसको कि हम सेल मेम्ब्रेन भी कहते हैं। ये सेल मेम्ब्रेन करती क्या है? सबसे पहले तो किसी भी सेल को एक शेप प्रोवाइड करती है, उसका एक फॉर्म प्रोवाइड करती है। इसके अलावा सेल के अंदर जो भी कंटेंट्स होते हैं उन कंटेंट्स को एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के कंटेंट से मिक्स होने से बचाती है, है ना। यानी कि सेल के अंदर का भी जो, जो भी कंटेंट है उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या करती है? सेपरेटेड रखती है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से। इसके अलावा प्लाज्मा मेम्ब्रेन सेल को किसी भी इंजरी वगैरह से भी बचाती है। यही नहीं, सेल के अंदर जो ऑर्गेनल्स होते हैं इन ऑर्गेनल्स को भी कौन सिंथेसाइज करती है, कौन बनाती है? तो हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो प्रीवियस सेशन में हमने बात करी थी किसके ऊपर? प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर। और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियस के ऊपर। तो I hope आज के सेशन का टारगेट सभी बच्चों को हो गया होगा क्लियर। तो एक काम करते हैं, जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियस के ऊपर। तो सबसे पहले हम बात करते हैं साइटोप्लाज्म की कि ये क्या होता है। So the fluid and semi fluid matrix of the cell present between the nucleus and the plasma membrane containing various organelles and inclusions is called cytoplasm. अगर मैं आपको एक टिपिकल cell structure बना करके दिखाऊं तो कुछ इस तरीके का बनेगा। सबसे सबसे पहले हमारे पास क्या आ जाएगी, एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन आ जाएगी। जैसे कि अगर आपको याद हो तो मैंने आपको प्रीवियस सेशन में जब हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन पढ़ रहे थे तब भी मैंने आपको बताया था कि हर सेल के पास उसकी जो आउटर मोस्ट कवरिंग जो होती है वो क्या है, एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही है, सेल मेम्ब्रेन ही है। अब कुछ कुछ सेल्स ऐसे भी होते हैं जिनमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर एक और प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है जिसको हम कहते हैं सेल वॉल, और इस सेल वॉल को हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। अभी के लिए आप ये समझ लो कि सभी सेल्स में, सभी सेल्स को एनक्लोज करने वाली जो आउटर मोस्ट कवरिंग है वो क्या है, हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। यानी कि सभी सेल्स में प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो होगी ही होगी as an outer most protective covering, लेकिन कुछ सेल्स ऐसे भी होते हैं जिनमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर एक और सेकेंड प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है जिसको हम कहते हैं सेल वॉल, ठीक है। तो एक टिपिकल cell structure में सबसे पहले मैंने आपके पास बना दिया है क्या, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। अब इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर बीचों बीच मैं एक स्फेरिकल स्ट्रक्चर बनाती हूँ और ये स्फेरिकल स्ट्रक्चर क्या है? न्यूक्लियस, जिसके बारे में आज के इस सेशन में हमें पढ़ना ही है। लेकिन अभी मैंने आपको बता दिया कि ये मैंने क्या बनाया है, एक टिपिकल cell स्ट्रक्चर बनाया है, जिसमें कि सबसे पहले मेरे पास क्या आई है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन आई है, और इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर एकदम बीचों बीच, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या करती है, किसी भी सेल को उसका एक फॉर्म प्रोवाइड करती है, शेप प्रोवाइड करती है। याद होगा आपको, जैसे कि मैं बोलूँ कि ये क्या है, ये एक सेल है, ये क्या है, ये भी एक सेल है, ये क्या है, ये भी एक सेल है। तो आप बोलोगे कि मैम हमें तो सेल दिखाई दे नहीं रहे हैं, हाँ कुछ फ्लूइड तैरता हुआ दिखाई दे रहा है, कुछ बीच में जो है ना स्फेरिकल स्ट्रक्चर्स हमको दिखाई दे रहे हैं, लेकिन सेल तो हमें दिखाई नहीं दे रहा, दिखाई देगा भी नहीं। क्यों नहीं दिखाई देगा? क्योंकि सेल को सराउंड करने वाली जो उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो तो मैंने बनाई नहीं। अब देखो जैसे ही मैंने प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाई, आप सभी को तीन तीन सेल यहाँ पे दिखाई देने लगे होंगे, है कि नहीं? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या करती है, बेसिकली सेल के स्ट्रक्चर को ना डिफाइन करती है। जब तक मैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाऊंगी नहीं तब तक आपको सेल का स्ट्रक्चर दिखेगा नहीं। इसका मतलब क्या कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन ने एक सेल के स्ट्रक्चर को डिफाइन किया है कि हाँ भाई देखो ये होता है सेल, ये होता है उसका स्ट्रक्चर। इतना क्लियर है? चलो, तो यहाँ पे मैंने प्लाज्मा मेम्ब्रेन बना दी है और उसके बीचों बीच एक स्फेरिकल स्ट्रक्चर बना है जिसको हम कहते हैं न्यूक्लियस। अब इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियस के बीच में आपको एक फ्लूइड मैट्रिक्स दिखाई देगा। अगर आप किसी सेल को माइक्रोस्कोप के नीचे रख करके देखोगे तो आपको सेल मेम्ब्रेन और न्यूक्लियस के बीच में एक फ्लूइड मैट्रिक्स दिखाई देगा या सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स दिखाई देगा, है ना। और इसी सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स को हम क्या कहते हैं प्यार से, इसको हम कहते हैं साइटोप्लाज्म। तो बेसिकली इस पूरे पैराग्राफ में आपको साइटोप्लाज्म की लोकेशन बताई गई है कि कहाँ पाया जाता है सेल के अंदर। भाई कोई भी पार्ट आप पढ़ते हो या कोई भी कंपोनेंट पढ़ते हो आप सेल का, तो आपको ये पता होना चाहिए ना कि वो कंपोनेंट सेल में कहाँ पाया जा रहा है। तो देखो इधर पे क्या बोला गया है कि the fluid and semi fluid matrix of the, यहाँ पे एंड नहीं होना चाहिए, यहाँ पे और होना चाहिए, ठीक है, कि द फ्लूइड और semi fluid matrix of the cell present between the nucleus and the plasma membrane containing various organelles. अब हम अपने नेक्स्ट सेशंस में, अपकमिंग सेशंस में हम सेल ऑर्गेनल्स के बारे में भी पढ़ेंगे। देखा जाए तो class 8 science के सिलेबस में ज़्यादा सेल ऑर्गेनल्स है नहीं, तीन ही पढ़ने हैं आपको, क्लोरोप्लास्ट पढ़ना है, माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ना है, ठीक है, और, अ, मतलब वो क्लोरोप्लास्ट के ही, अ, उसमें आ जाता है क्या, प्लास्टिड वगैरह, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं पढ़ना है आपको, कुछ ही पढ़ना है आपको, तीन ही, अ, सेल ऑर्गेनल्स के बारे में पढ़ना है। अ, क्ला-, जब आप क्लास नाइन्थ में जाओगे ना तो आपको कई सारे सेल ऑर्गेनल्स पढ़ने पड़ेंगे, लेकिन हाँ class 8 में तो आपको थोड़ा बहुत रिलीफ है ही। तो बेसिकली ये सेल ऑर्गेनल्स करते क्या हैं, तो ये सेल ऑर्गेनल्स आप बोल सकते हो कि साइटोप्लाज्म में ही पाए जाने वाले छोटे-छोटे से स्ट्रक्चर होते हैं जो कि अलग-अलग फंक्शन जो है ना परफॉर्म करते हैं। कुछ सेल ऑर्गेनल्स ऐसे होते हैं जो कि प्रोटीन को सिंथेसाइज कर लेंगे, कुछ, अ, हम बोल सकते हैं कि ऐसे भी होते हैं सेल ऑर्गेनल्स जो कि क्या करेंगे, एनर्जी को प्रोड्यूस करने में हेल्प करेंगे। भाई हम सबको पता है, अगर हम अपनी बात करें, ह्यूमन बींग्स की बात करें, तो हमको दिन भर में अलग-अलग काम करने होते हैं। हमको डाइजेशन भी करना है, हमको रेस्पिरेशन भी करना है, हमको एक्सक्रीशन भी करना है, हमको सब कुछ करना है। इन सारे एक्टिविटीज़ को या Functions को परफॉर्म करने वाले कौन होते हैं? हमारे खुद के बॉडी के सेल्स। तो इतने सारे काम करने हैं सेल्स को, तो एनर्जी भी तो चाहिए रहेगी ना इनको। तो हमारे सेल्स क्या करते हैं, अपने लिए एनर्जी को सिंथेसाइज करते हैं। ये एनर्जी का सिंथेसिस कहाँ होता है? तो सेल के साइटोप्लाज्म में। ध्यान से सुनिएगा, सेल के साइटोप्लाज्म में जो सेल ऑर्गेनल्स होते हैं वही क्या करते हैं, एनर्जी को सिंथेसाइज करने में हेल्प करते हैं। तो एनर्जी बन चुकी है सेल में, अब सेल क्या करेगा, इसी एनर्जी को यूटिलाइज करेगा और डिफरेंट एक्टिविटीज जो है वो परफॉर्म करेगा। क्लियर है? तो सेल ऑर्गेनल्स के बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पे अभी ये बताया जा रहा है कि ये सेल ऑर्गेनल्स कहाँ पाए जाते हैं, ये सेल ऑर्गेनल्स भी साइटोप्लाज्म में ही पाए जाते हैं, उसी में तैरते रहते हैं। आप ये समझ सकते हो, कुछ ऐसे आप इस चीज़ को समझ सकते हो कि हमारे जो सेल ऑर्गेनल्स हैं वो साइटोप्लाज्म में ही फ्लोट करते रहते हैं, स्विम करते रहते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद में तो I hope ये पूरे पैराग्राफ का मतलब आप सभी को समझ में आ गया होगा कि हमारा साइटोप्लाज्म कहाँ होता है और उसमें क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं। अब नेक्स्ट चीज़ क्या है कि साइटोप्लाज्म हैज़ फॉलोइंग कंपोनेंट्स। अब हमारा साइटोप्लाज्म किन चीज़ों से बना है या उसके क्या कंपोनेंट्स है, उसको एक बार हम देख लेते हैं कि इसमें सबसे पहले होता है क्या, साइटोसॉल, इसके बाद में सेल ऑर्गेनल्स, इसके अलावा सेल इंक्लूजन्स। ठीक है, तो ये तीन चीजें आपको कहाँ देखने को मिलेंगी, साइटोप्लाज्म में देखने को मिलेगी, cytosol, cell organelles and cell inclusions. ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। आगे क्या है हमारे पास, the liquid part of cytoplasm is nearly transparent and is called cytosol. जैसे कि मैंने आपको बताया ना, देखो यहाँ पे हमने क्या पढ़ा कि साइटोप्लाज्म क्या है, एक फ्लूइड या सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स है। तो साइटोप्लाज्म में ये फ्लूइडिटी कहाँ से आ रही है? भाई अगर मैं बोल रही हूँ कि साइटोप्लाज्म क्या है, एक फ्लूइड मैट्रिक्स है या एक सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स है, तो साइटोप्लाज्म के अंदर ऐसा क्या है जो कि उसको एक फ्लूइडिटी प्रोवाइड कर रहा है? साइटोप्लाज्म गैसेस भी तो, मतलब कोई गैस भी तो हो सकती थी, या साइटोप्लाज्म एक सॉलिड सब्सटेंस भी तो हो सकता था, वो लिक्विड ही क्यों है? वो अपने फ्लूइड फॉर्म में या सेमी फ्लूइड फॉर्म में ही क्यों है? क्योंकि यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि the liquid part of cytoplasm is nearly transparent and is called cytosol. इस साइटोसोल की वजह से क्या है, हमारा जो साइटोप्लाज्म है उसका एक फ्लूइड नेचर है, वो उसका एक सेमी फ्लूइड नेचर है। ठीक है, तो जो लिक्विड पार्ट होता है हमारे साइटोप्लाज्म का वो ऑलमोस्ट कैसा होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, और उसको हम क्या कहते हैं, साइटोसोल कहते हैं। आई बात समझ में? चलो फिर इसके बाद में it contains about 90% of water. अब बताओ 90% वाटर होगा तो कोई भी चीज़ फ्लूइड अपने नेचर में तो होगी ना, तो 90% यानी कि साइटोसोल में ही हम बोलते हैं कि 90% क्या होता है, साइटोप्लाज्म का जो लिक्विड पार्ट है उसको हम बोल रहे हैं क्या, साइटोसोल। मैंने आपको समझाया कि साइटोसोल की वजह से ही साइटोप्लाज्म का क्या होता है, एक सेमी फ्लूइड नेचर होता है। क्यों ऐसा क्या है साइटो, साइटोसोल में? तो इस साइटोसोल में हम बोल रहे हैं कि 90% पानी है। इसके अलावा कई सारे और सेल ऑर्गेनल्स भी होते हैं और इंक्लूजन्स भी होते हैं। इसी साइटोसोल में हम बोलते हैं कि मिनरल्स भी होती हैं, शुगर्स भी होते हैं, अमीनो एसिड्स भी होते हैं, एंजाइम्स भी होते हैं, विटामिन्स भी होते हैं। कुल मिलाकर के हमारा जो साइटोप्लाज्म है वो एक काफ़ी रिच फ्लूइड मैट्रिक्स है, है ना। उसमें 90% पानी भी है, सेल ऑर्गेनल्स इंक्लूजन्स भी उसी में तैरते रहते हैं। साइटोसोल में हम बोल रहे हैं कि मिनरल्स भी हैं, शुगर्स भी हैं, विटामिन्स भी हैं, एंजाइम्स भी हैं, बायोमोलिक्यूल्स भी हैं, कई तरह की चीज़ें हम बोलते हैं कि हमारे साइटोप्लाज्म में, सेल की साइटोप्लाज्म में, उसके साइटोसोल में to be more specific present होती हैं। क्लियर? चलिए जी, अब क्या है, अब हम आ जाते हैं साइटोप्लाज्म के Functions के ऊपर। हमको ये समझ में आ गया कि साइटोप्लाज्म कहाँ पाया जाता है एग्जैक्टली सेल में, और इसमें क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं, इसके कंपोनेंट्स क्या-क्या हैं, वो सब हमने पढ़ लिया। लेकिन अब हमें समझना है कि आखिर साइटोप्लाज्म का फंक्शन क्या है, क्यों हमें साइटोप्लाज्म को पढ़ने की ज़रूरत पड़ रही है या क्यों साइटोप्लाज्म सेल में प्रेजेंट होता है, इसको जानना भी ज़रूरी है। तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि it is the seat of metabolic processes of the cell. जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि हमारे सेल को अलग-अलग Functions परफॉर्म करने पड़ते हैं, तो ये जितनी भी प्रोसेसेस हैं, देखो अ, कई बार ऐसा होता है कि हमारी बॉडी में कुछ चीज़ें टूटती हैं, है ना, कुछ चीज़ें बनती हैं, तो ये एग्जैक्टली कहाँ होती हैं? हमने बोल दिया, जनरली बोल दिया कि डिफरेंट मेटाबॉलिक प्रोसेसेस, एक्टिविटीज़, किसी चीज़ का टूटना बनना, ये कहाँ होता है? सेल में होता है। लेकिन सेल में भी कहाँ, आप देख रहे होंगे कि सेल के बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं। हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर पहले ही बात कर ली है, हम अभी साइटोप्लाज्म पढ़ रहे हैं, हम इसी सेशन में आगे न्यूक्लियस भी पढ़ेंगे, इसके अलावा हम नेक्स्ट सेशन में सेल वॉल पढ़ेंगे, हम सेल ऑर्गेनल्स भी पढ़ेंगे। तो अगर मैं बोल रही हूँ कि सेल में ये वाली मेटाबॉलिक प्रोसेस चल रही है, तो सेल में कहाँ चल रही है? तो आप बोलोगे सेल के साइटोप्लाज्म में चल रही है। इसीलिए बोला गया है कि it is the seat of metabolic processes of the cell. ये सेल में जो भी मेटाबॉलिक प्रोसेसेस चलती हैं ना, वो एग्जैक्टली कहाँ होती हैं? तो सेल के साइटोप्लाज्म में ही होती है। ठीक है, चलो, in fact most of the chemical reactions which keep the cell alive takes place in cytoplasm. यानी कि अधिकतर वो एक्टिविटीज जो कि सेल को क्या करती हैं, सेल को जिंदा रखती हैं, वो एक्टिविटीज कहाँ होती हैं? साइटोप्लाज्म में ही होती हैं, मोस्ट ऑफ द एक्टिविटीज। तो आप इन दोनों ही स्टेटमेंट्स को क्या कर सकते हो, स्टार मार्क कर सकते हो, है ना। ये दोनों ही जो स्टेटमेंट्स हैं ये एग्जैक्ट फंक्शन बता रहे हैं हमारे साइटोप्लाज्म का। खैर, नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि it is the store house of the raw materials needed for the metabolism in both the cytoplasm and the nucleus. कुछ एक्टिविटीज हम बोलते हैं कि हमारे न्यूक्लियस में भी होती हैं। कौन सी एक्टिविटीज होती हैं ये हम पढ़ेंगे अपने आज ही के सेशन में पढ़ेंगे आगे थोड़ी देर में, है ना। न्यूक्लियस हमें पढ़ना ही है क्योंकि वहाँ पे तो यहाँ पे बोला जा रहा है, अब देखो कोई भी एक्टिविटी चल रही है, जैसे कि सपोज आपको, अ, खाना बनाना है, तो खाना बनाने के लिए खाना हमें आपको क्या करना है, एक सब्जी बनानी है।
तो सब्जी बनाने के लिए आपको एक रॉ वेजिटेबल चाहिए है, इसके अलावा आपको ऑयल चाहिए है जिसमें कि आप अपनी सब्जी को कुक कर सको, इसके अलावा आपको कुछ स्पाइसेस भी चाहिए हैं, है ना, तब जा कर के आप कुकिंग एक्टिविटी परफॉर्म कर सकते हो। अगर आपके पास कोई रॉ मटेरियल नहीं होंगे, कुकिंग भी क्या है, एक एक्टिविटी ही है ना, तो अगर आपके पास रॉ मटेरियल्स नहीं होंगे, खाना बनाने का सामान ही नहीं होगा, तो आप खाना कैसे बनाओगे, आप कुकिंग कैसे परफॉर्म करोगे। तो सिमिलरली जैसे कि मैंने आपको बोला कि बहुत सारी मेटाबॉलिक प्रोसेसेस जो हैं सेल के साइटोप्लाज्म में चलती हैं। अब इन प्रोसेसेस को चलने के लिए कोई ना कोई रॉ मटेरियल तो चाहिए ही है ना। जैसे कि मैंने बोला कि हमारी बॉडी में प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, और ये प्रोटीन की रिक्वायरमेंट कैसे फुलफिल होगी, तो हमारे बॉडी के जो सेल्स हैं वो क्या करेंगे, प्रोटीन बनाएंगे। अब ये प्रोटीन कैसे बनेगा भाई, प्रोटीन को बनाने के लिए क्या चाहिए है, अमीनो एसिड्स चाहिए हैं। क्या चाहिए होता है, अमीनो एसिड्स। क्या ये चीज़ मैंने आपको पहले भी समझाई है? मुझे लग रहा है ऐसा कहीं तो मुझे ध्यान आ रहा है कि प्रीवियस किसी चैप्टर में मैंने आपको अमीनो एसिड्स के बारे में थोड़ा सा बताया है, शायद नाइट्रोजन फिक्सेशन वाले उसमें बताया था, है ना, कि हमारे पास जो प्रोटीन है वो कैसे बना। भाई हमको प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है, तो ये प्रोटीन की रिक्वायरमेंट जो है ना कैसे फुलफिल होगी, तो हमें अमीनो एसिड्स चाहिए। अमीनो एसिड्स कैसे बनते हैं, नाइट्रोजन से बनते हैं। ये नाइट्रोजन को हम कहाँ से लेकर के आए, तो हमारे, आप बोलोगे कि एटमॉस्फेरिक एयर में तो 78% नाइट्रोजन होती है। मैम ऑक्सीजन के साथ जब हम रेस्पिरेशन करते हैं तो ऑक्सीजन के साथ में हम नाइट्रोजन भी इनहेल कर लेते हैं, तो ये नाइट्रोजन जाएगी हमारी बॉडी में, अमीनो एसिड्स बनेंगे, अमीनो एसिड से प्रोटीन बन जाएगा। लेकिन मैंने आपको बताया था कि इतनी सिंपल प्रोसेस होती नहीं है, जितनी बोलने में आसान लग रही है ना उतनी होती नहीं है, काफ़ी डिफिकल्ट है। हम अपनी बॉडी में एज इट इज़ नाइट्रोजन नहीं ले सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे सेम, यहाँ पे जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ बात कि हमारी बॉडी में सपोज प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है। अब ये प्रोटीन की रिक्वायरमेंट कैसे फुलफिल होगी, हमारे सेल के पास आ, हमारे सेल क्या करेंगे, प्रोटीन बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, तभी बना पाएंगे ना जब उनके पास अमीनो एसिड्स होंगे। तो जैसे खाना बनाने के लिए, कुकिंग परफॉर्म करने के लिए, कुकिंग एक्टिविटी करने के लिए हमको क्या चाहिए है, रॉ मटेरियल्स चाहिए हैं, वैसे ही प्रोटीन सिंथेसिस के लिए अमीनो एसिड्स चाहिए हैं। तो अमीनो एसिड्स यहाँ पे क्या हो जाएंगे, रॉ मटेरियल हो जाएगा एक। तो ये रॉ मटेरियल कहाँ पाया जाएगा, ये रॉ मटेरियल पाया जाता है साइटोप्लाज्म के अंदर ही। साइटोप्लाज्म जो है ना बेसिकली एक स्टोर हाउस की तरह काम करता है कि उसमें सारी रॉ मटेरियल जो है ना प्रेजेंट होते हैं, और जिस भी फंक्शन के लिए अगर कोई भी रॉ मटेरियल सपोज रिक्वायर्ड है तो वो क्या करेगा, साइटोप्लाज्म जाकर के रॉ मटेरियल सप्लाई कर देगा कि भाई ये लो और प्रोसेस जो है शुरू करो, एक्टिविटी शुरू करो, जो भी बनना है बनाओ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि प्रोटीन की सिंथेसिस होनी है, उसके लिए अमीनो एसिड्स चाहिए, तो साइटोप्लाज्म क्या करेगा कि हाँ भाई ये लो अमीनो एसिड्स मेरे पास हैं, अमीनो एसिड्स लो, रॉ मटेरियल लो और काम पे लग जाओ, यानी कि प्रोटीन सिंथेसिस स्टार्ट कर दो। क्लियर है? तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि in fact most of the chemical reactions which keep the cell alive take place in the takes place in the cytoplasm. ये हो गया। It is the storehouse for the raw materials needed for the metabolism in both the cytoplasm and the nucleus. यानी कि सेल के अंदर देखो जो हमारा साइटोप्लाज्म है ना वो ऐसा आ, मतलब ना पार्शियल नहीं होता, ना ही वो इतना कंजूस होता है कि सेल के साइटोप्लाज्म में जो एक्टिविटीज़ चल रही होंगी, जो मेटाबॉलिक प्रोसेसेस चल रही होंगी और उन मेटाबॉलिक प्रोसेसेस में जो भी रॉ मटेरियल्स रिक्वायर्ड हैं, सिर्फ साइटोप्लाज्म उन्हीं बेसिकली मेटाबॉलिक प्रोसेसेस में जो जाके रॉ मटेरियल सप्लाई करे, ऐसा नहीं है। न्यूक्लियस के अंदर जो मेटाबॉलिक प्रोसेसेस चल रही होंगी उस प्रोसेस में अगर कोई रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड है तो हमारा साइटोप्लाज्म क्या करेगा, अपना बड़ा दिल रख करके न्यूक्लियस में भी रॉ मटेरियल सप्लाई कर देता है। ऐसा नहीं कि मेरे अंदर जिसमें मेरे अंदर जो यानी कि साइटोप्लाज्म में जो चल रही होंगी एक्टिविटीज़ उन्हीं में मैं रॉ मटेरियल सप्लाई करूँगा, बाकी मुझे किसी से मतलब नहीं, ऐसा नहीं होता। भाई साइटोप्लाज्म ना थैंकफुल होता है कि हाँ मेरे पास अगर रॉ मटेरियल है तो मैं जो है ना दूसरों को सप्लाई कर सकता हूँ। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे बोला जा रहा है कि न्यूक्लियस हो चाहे साइटोप्लाज्म हो, जहाँ भी मेटाबॉलिक प्रोसेसेस चलती हैं वहाँ पे ये रॉ मटेरियल सप्लाई करता है। तो इसीलिए हम, मैंने यहाँ पे आपको बताया कि ये एक स्टोर हाउस की तरह काम करता है। It brings about exchange of materials between cell and, uh, between cell organelles. जैसे कि मैंने आपको बताया कि बहुत सारे हमारे, अ, सेल में सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, कोई प्रोटीन बना रहा है, कोई लिपिड्स का सिंथेसिस कर रहा है, कुछ क्या कर रहा है, चीज़ों को पैक करने का काम कर रहा है कि हाँ यहाँ से प्रोटीन बन के आया है उसको हमने पैक कर दिया और पैक करके हम क्या करेंगे, सेल के बाहर निकाल देंगे या जहाँ ज़रूरत होगी उसको वहाँ भेज देंगे। कोई ट्रांसपोर्ट का काम कर रहा है, अलग अलग जो है ना सेल ऑर्गेनल्स अलग अलग काम करते हैं। तो कहीं ना कहीं सेल ऑर्गेनल्स को क्या करना पड़ता है, एक दूसरे के साथ, अ, you know interact करना पड़ता है। भाई आप खुद ही सोचो, आपके घर में सपोज पाँच से छः लोग रह रहे हैं, है ना, दो बच्चे हैं, एक दादा दादी हैं, मम्मी पापा हैं, आप हो, तो एक घर में जब इतने सारे लोग रहते हैं तो आपस में इंटरेक्शन करते हैं कि नहीं करते हैं? इतने सारे लोग क्या, अगर दो लोग भी रह रहे होंगे एक घर में तो वो दोनों आपस में इंटरेक्ट करेंगे ना। ऐसा थोड़ी नहीं कि, कि एक दूसरे से ना बात ही नहीं करेंगे कि नहीं हम भी बात नहीं करेंगे तुम भी बात मत करो और एकदम घर में सन्नाटा, ऐसा तो नहीं होता। सिमिलरली यहाँ पे बोला जा रहा है कि सेल के साइटोप्लाज्म में जो ऑर्गेनल्स होते हैं ना वो आपस में इंटरेक्ट करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक सेल ऑर्गेनल है उसने प्रोटीन बना दिया, अब दूसरा सेल ऑर्गेनल का काम क्या होगा कि वो जो प्रोटीन बना है ना उस प्रोटीन को वो पैक करेगा। जैसे कि एक सेल ऑर्गेनल ने बहुत सारे प्रोटीन बना दिए, अब दूसरा क्या करेगा कि इन प्रोटीन को सबसे पहले तो सॉर्ट करेगा कि हाँ ये वाले मतलब एक कैटेगरी के अलग दूसरे कैटेगरी के अलग, फिर इसके बाद में सॉर्ट करके सेपरेट करके उन प्रोटीन्स को पैक करने का काम भी करता है। तो यहाँ पे दोनों सेल ऑर्गेनल्स के बीच में एक इंटरेक्शन हुआ कि नहीं हुआ कि यहाँ से आ रहा है और दूसरा क्या कर रहा है सेल ऑर्गेनल, मतलब एक सेल ऑर्गेनल से प्रोटीन बन के आ रहा है या कोई भी चीज़ बन के आ रही है, सपोज लिपिड्स बन के आ रहे हैं, तो दूसरा सेल ऑर्गेनल क्या करेगा, उसको पैक करने का काम करेगा। तो यहाँ पे दो सेल ऑर्गेनल्स आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं। तो इस इंटरेक्शन में भी कौन हेल्प करता है, हमारा साइटोप्लाज्म।
कि सपोज एक सेल ऑर्गेनल ने प्रोटीन बना दिया, अब दूसरा वेट कर रहा है कि जब ये बनाएगा तब हम इसकी, इसके प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, उसकी पैकेजिंग करेंगे, है ना। दूसरा सेल ऑर्गेनल वेट कर रहा है, पहले वाले ऑर्गेनल ने बना तो दिया और दूसरा वाला आगे काम करने को रेडी भी है, मैन्युफैक्चर और पैकेजिंग करने को तैयार भी है, लेकिन वो आ ही नहीं रहा है प्रोडक्ट। जब तक प्रोडक्ट आएगा नहीं तब तक मैन्युफैक्चरिंग या पैकेजिंग कैसे होगी, और जब तक पैकेजिंग नहीं होगी इसका मतलब क्या कि दोनों सेल ऑर्गेनल्स के बीच में इंटरेक्शन नहीं हो पाएगा। तो इसमें साइटोप्लाज्म बीच में आ जाता है। साइटोप्लाज्म क्या करेगा, अच्छा तुमने बना दिया ना सेल ऑर्गेनल, ठीक है दे दो हमको, हम इस चीज़ को जो है दूसरे वाले सेल ऑर्गेनल के पास लेकर के जाएंगे। तो साइटोप्लाज्म क्या करेगा, यहाँ से लेगा और वहाँ पे दे देगा। इसका मतलब क्या कि साइटोप्लाज्म क्या कर रहा है, दो सेल ऑर्गेनल्स को आपस में इंटरैक्ट करवा रहा है। इनके इंटरेक्शन में भी कौन शामिल है, हमारा साइटोप्लाज्म ही शामिल है। तो it brings about exchange of materials between the cell organelles, ठीक है। फिर लॉट ऑफ, अच्छा बेसिकली ये जो साइटोप्लाज्म है ना, ये uh, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमारी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो माना कि हमारे सेल को सराउंड करती है और सेल के अंदर का जो कंटेंट है उसको एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से बचा करके रखती है, सेपरेटेड रखती है, सेपरेटेड रखती है। मैंने आपको बताया था कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है ना सेल को आइसोलेट नहीं कर देती। आइसोलेशन का मतलब होता है कि बिल्कुल दीन दुनिया से अलग हो जाना, किसी से कोई मतलब ही नहीं रखना। प्लाज्मा मेम्ब्रेन वो नहीं करती है। इसलिए मैंने आपको बताया था प्रीवियस सेशन में कि हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होती है, it is selectively permeable membrane, कि सब चीज़ों को नहीं, कुछ ही चीज़ों को, सिलेक्टेड चीज़ों को सेल के अंदर या बाहर जाने देगी। आई बात समझ में? तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि ना सिर्फ सेल ऑर्गेनल्स के बीच में मटेरियल्स के एक्सचेंज को फैसिलिटेट कराता है कौन, साइटोप्लाज्म, बल्कि सेल के बाहर फॉर सपोज हमारे सेल को क्या करना है, सेल को हम बोल रहे हैं कि कोई गैस चाहिए है, है ना, तो ये सपोज हम बोलते हैं कि ऑक्सीजन ही चाहिए है, हमारे पास ये सेल है, ठीक है, और इसको क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए है। ये ऑक्सीजन उसको कहाँ से मिलेगी, तो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से मिलेगी। तो होगा क्या कि ये जो साइटोप्लाज्म होगा ना, मतलब ऑक्सीजन तो अंदर आ ही जाएगी, कौन अलाउ करेगा ऑक्सीजन की एंट्री सेल के अंदर, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन। फिर इसके बाद में सेल, अब इसके बाद में क्या होगा भाई, ऑक्सीजन तो अंदर आ गई सेल के, अब नेक्स्ट किसकी बारी आएगी, नेक्स्ट बारी आएगी हमारे साइटोप्लाज्म की। ये साइटोप्लाज्म बेसिकली कर क्या रहा है, ऑक्सीजन को अंदर ले रहा है। अब सेल को जो है ना एक्सक्रीशन करना है, कुछ वेस्ट, भाई मेटाबॉलिक प्रोसेसेस चल रही हैं, तो इन मेटाबॉलिक प्रोसेसेस, जैसे कि मैंने आपको बोला कि इन मेटाबॉलिक प्रोसेसेस में होता क्या है, कुछ चीज़ें बन रही हैं, कुछ चीज़ें टूट रही हैं।
अब जब ये एक्टिविटीज़ चलेंगी, ये Functions होंगे, ये प्रोसेसेस चलेंगी, तो कुछ ना कुछ वेस्ट तो निकलेगा ना। अब ये वेस्ट सपोज क्या निकला है, कार्बन डाइऑक्साइड निकला है। तो साइटोप्लाज्म, ये कार्बन डाइऑक्साइड है कहाँ? ये कार्बन डाइऑक्साइड हम बोलते हैं कि हमारे साइटोप्लाज्म में ही है। तो क्या होगा, अब ये कार्बन डाइऑक्साइड जो कि साइटोप्लाज्म में है, जो कि इस सेल के लिए, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड जो कि इस सेल के लिए क्या है, एक वेस्ट है, वो क्या होगा, इस साइटोप्लाज्म से निकल कर कहाँ जाएगा, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में आ जाएगा। यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है, गैशियस एक्सचेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा? ऑक्सीजन चाहिए थी सेल को, इसीलिए ऑक्सीजन कहाँ आई, सेल के अंदर आई। कार्बन डाइऑक्साइड एक वेस्ट था, वो सेल को नहीं चाहिए है, इसीलिए वो सेल के बाहर निकल आई। अब ये जो चीज़ों का अंदर बाहर आना जाना चल रहा है, ये हम बोल रहे हैं कि कौन फैसिलिटेट कर रहा है, तो ये कर रहा है हमारा साइटोप्लाज्म। नो डाउट इसमें हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी शामिल है। अगर प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही जो ना मना कर देगी कि ना, ना कोई अंदर आएगी चीज़, ना कोई चीज़ बाहर जाएगी, तो ये जो एक्सचेंज है वो हो ही नहीं पाता। हाँ, डेफिनेटली हमारी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इस गैशियस एक्सचेंज को क्या कर रही है, सपोर्ट कर रही है, वो ऑक्सीजन को अंदर आने दे रही है, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर जाने दे रही है। लेकिन एट द सेम टाइम हमारा साइटोप्लाज्म भी तो इसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है ना। ऑक्सीजन अंदर तो आ गई, लेकिन इस ऑक्सीजन को अंदर एक्सेप्ट कौन करेगा, हमारा साइटोप्लाज्म ही करेगा। पूरे साइटोप्लाज्म में हम बोलते हैं कि जो हमारी ऑक्सीजन है वो फैल जाएगी। अब ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये प्रोड्यूस हो तो गई, लेकिन इसको बाहर कौन भेजेगा, तो साइटोप्लाज्म ही भेजेगा। तो इसीलिए यहाँ पे बोला जा रहा है कि बहुत सारी जो चीज़ें हैं, बहुत सारे जो सब्सटेंसेस हैं, मटेरियल्स हैं, वो जो कि सेल के बाहर जाना चाहते हैं या सेल के अंदर जाना चाहते हैं, तो इस एक्सचेंज को, यानी कि एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के साथ जो एक्सचेंज हो रहा है उसको भी कौन सपोर्ट करता है, हमारा साइटोप्लाज्म सपोर्ट करता है। क्लियर है? तो I guess हमारे साइटोप्लाज्म के इतने ही Functions हैं। तो इसके साथ में हमारा जो साइटोप्लाज्म है वो होता है कंप्लीट। I hope इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होगा। एक बार मैं आपको, अभी नहीं, चलो पहले हम न्यूक्लियस पढ़ लेते हैं, इसके बाद में मैं आपको इसका एक क्विक रिविजन दे दूंगी। हम अपने नेक्स्ट सेल के कंपोनेंट पर आते हैं जो कि क्या है, न्यूक्लियस। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था अभी अभी थोड़ी देर पहले इसी सेशन में कि अगर मैं एक टिपिकल cell स्ट्रक्चर बनाऊं तो इसमें आपको जो आउटर मोस्ट कवरिंग दिखाई देगी किसी भी सेल की, वो होगी क्या, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीचों बीच आपको एक स्फेरिकल स्ट्रक्चर दिखाई देगा और ये स्फेरिकल स्ट्रक्चर और कोई नहीं, ये कौन है, हमारा प्यारा न्यूक्लियस है। क्या है, न्यूक्लियस है। तो इसके लिए क्या बोला जा रहा है कि it is the most conspicuous and the largest organelle of a eukaryotic cell. अब आप बोलोगे कि मैम ये यूकैरियोटिक सेल्स क्या होते हैं। अभी तक तो हमने इस चैप्टर में सेल के दो टाइप्स के नाम जो है ना सुने हैं, पढ़े तो अभी भी नहीं है लेकिन नाम ज़रूर हमने सुन लिए हैं, प्लांट सेल्स और एनिमल सेल्स, है ना। प्रीवियस सेशन में हमने बात करी थी कि हमारे दो साइंटिस्ट आए थे, शील्डन और श्वैन, उन लोगों ने बोला था कि प्लांट्स जिन सेल्स के बने हैं वो हैं क्या प्लांट सेल्स, और एनिमल जिन सेल्स के बने हैं वो क्या एनिमल सेल्स। तो हमने दो टाइप्स तो अभी हमने सुन ली है सेल्स की कि एक होते हैं प्लांट सेल और दूसरी तरफ हमारे पास होते हैं एनिमल सेल। लेकिन आखिर ये यूकैरियोटिक सेल क्या होता है? तो देखो, यू का मतलब होता है ट्रू, क्या मतलब होता है? ट्रू। और कैरियोटिक जो वर्ड है वो कहाँ से आया है? कैरियन से आया है। और इस कैरियन का मतलब होता है क्या? न्यूक्लियस। तो वो वाले हमारे सेल्स जिनके पास ट्रू न्यूक्लियस है वो कहलाए जाते हैं क्या? यूकैरियोटिक सेल्स। अब आप बोलोगे कि मैम ये ट्रू न्यूक्लियस क्या है? चलो ये समझ में आ गया कि वो वाले हमारे सेल्स जिनके पास ट्रू न्यूक्लियस है उन्हें आप कहते हो क्या? यूकैरियोटिक सेल्स। लेकिन ये ट्रू न्यूक्लियस का कंसेप्ट क्या है समझाऊंगी इसी सेशन में, थोड़ा सा हम और आगे पढ़ लें, इसके बाद में मैं आपको ट्रू न्यूक्लियस का कंसेप्ट समझाऊंगी। अभी के लिए आप ये समझ लो। फिर इसके लिए क्या बोला जा रहा है नेक्स्ट कि nucleus can be stained with a dye and can be seen easily with the help of a microscope. अब देखो होता क्या है कि सेल के बारे में मैंने आपको बताया कि वो खुद ही इतना छोटा होता है कि उसको हमें माइक्रोस्कोप के नीचे रख करके ऑब्जर्व करना पड़ता है, एनालाइज करना पड़ता है। तो सेल खुद इतना छोटा, तो सेल के अंदर जो चीज़ें होंगी वो तो और भी छोटी हो जाएंगी। तो सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है या उसके जो सेल ऑर्गेनल्स हैं वो तो और भी छोटे-छोटे होते हैं। तो ऐसी जो छोटे-छोटे से स्ट्रक्चर्स जो होते हैं ना, जो ऑर्गेनल्स होते हैं, वो एकदम क्लियरली माइक्रोस्कोप के नीचे भी जो है ना दिखाई नहीं देते हैं। तो इसलिए क्या करना पड़ता है कि हम सेल के कुछ कंपोनेंट्स को डाई कर देते हैं, उनको स्टेन कर देते हैं। तो जैसे ही उनके ऊपर एक कलर आ जाता है उन ऑर्गेनल्स के ऊपर या सपोज न्यूक्लियस के ऊपर, तो वो और क्लियरली जो है ना विजिबल हो जाते हैं। क्या आप इस चीज़ को समझे कि सेल खुद ही इतना छोटा है कि उसको माइक्रोस्कोप के नीचे रख करके देखना पड़ता है। अब सेल के जो अंदर चीज़ें होंगी वो तो और भी छोटी होंगी ना, उससे भी छोटी होंगी। तो इसीलिए सेल के कुछ कंपोनेंट्स को, कुछ ऑर्गेनल्स को हम डाई कर देते हैं। तो जैसे ही उनके ऊपर एक कलर आ जाता है तो उस कलर के कारण वो जो बेसिकली ऑर्गेनल है या जो न्यूक्लियस वगैरह है वो और हाईलाइट हो जाता है, वो क्लियरली दिखाई देने लगता है सेल के अंदर। तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि न्यूक्लियस को आप डाई कर सकते हो, है ना, और जिसके हेल्प से वो माइक्रोस्कोप के नीचे आसानी से आपको दिखाई देने लगेगा। ओके, then next point क्या है कि it is generally located at the centre in the animal cells while in plant cells it is pushed to the side due to the presence of a large cell vacuole. यहाँ पे बोला जा रहा है, देखो भले ही आपको यूकैरियोटिक सेल के बारे में ना पता हो, लेकिन हाँ प्लांट और एनिमल सेल के बारे में नाम जरूर आपने सुन लिया होगा। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि हमारे जो एनिमल सेल्स होते हैं ना, उनमें तो न्यूक्लियस आपको बीच में ही दिखाई देगा, मतलब कि सेल के बीच में ही दिखाई देगा, है ना। एनिमल सेल्स में मोस्टली जो न्यूक्लियस है वो सेंट्रली लोकेटेड होता है, यानी कि सेल के सेंटर में पाया जाता है। लेकिन जब हम बात करते हैं अपने प्लांट सेल्स की, तो प्लांट सेल्स में हम बोलेंगे कि जो न्यूक्लियस है ना वो साइड में शिफ्ट हो जाता है। आप बोलोगे कि मैम क्यों, क्यों हो गया वो साइड, साइड में शिफ्ट? तो उसका रीज़न ये है कि अपनी मर्जी से न्यूक्लियस नहीं हुआ है साइड में शिफ्ट, उसको किसी ने धक्का दिया है। तो कौन है वो धक्का देने वाला? तो आप बोल सकते हो कि प्लांट सेल्स में प्रेजेंट होता है क्या? लार्ज सेल वैक्यूल। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इस चैप्टर में आपको केवल तीन ही सेल ऑर्गेनल्स के बारे में पढ़ना है। माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ना है आपको, क्लोरोप्लास्ट पढ़ना है जो कि प्लास्टिड का ही एक टाइप होता है, और सेकंड सेल ऑर्गेनल जो हम पढ़ेंगे वो क्या होगा अपना, मतलब थर्ड सेल ऑर्गेनल वो क्या होगा अपना, वैक्यूल होगा। ठीक है, तो वैक्यूल के बारे में भी हम पढ़ेंगे अपने अपकमिंग सेशंस में। तो अभी के लिए आप ये समझ लो कि प्लांट सेल में एक बहुत ही बड़ा सा वैक्यूल होता है जो कि बीचों बीच आ जाता है, और इस बड़े से वैक्यूल के कारण बेचारा जो न्यूक्लियस है ना उसको धक्का पड़ जाता है और वो धक्का खा करके साइड में शिफ्ट हो जाता है। तो एनिमल सेल्स में तो मोस्टली जो हमारा न्यूक्लियस है, सेल का न्यूक्लियस, वो सेंट्रली लोकेटेड होता है, लेकिन अगर हम बात करेंगे प्लांट सेल्स की तो वो साइड में शिफ्ट हो जाता है because of the presence of a large cell vacuole. Clear है? ओके, नेक्स्ट क्या है हमारे पास? तो यहाँ पे आपसे आपको डायग्राम से समझाने की कोशिश की जा रही है कि आपके पास ये पूरा सेल है और आपने सेल को बीच में से काट दिया, तो काटने के बाद इसका जो न्यूक्लियस है ये अच्छी तरीके से क्या हो रहा है, विजिबल है। इतना क्लियर है? चलो अब हम थोड़ा सा और आगे चले जाते हैं। आगे क्या है हमारे पास? अब हमारे पास है न्यूक्लियस के कंपोनेंट्स। हम सेल के कंपोनेंट की बात कर रहे थे, है ना। इसके अलावा हमने साइटोप्लाज्म की बात करी है, तो साइटोप्लाज्म में भी हमने उसके कंपोनेंट्स देखे थे कि भाई साइटोप्लाज्म खुद किसका बना होता है। अब हम बात करते हैं किसकी, न्यूक्लियस के कंपोनेंट्स की, कि हमारा न्यूक्लियस किन किन चीज़ों का बना होता है। तो सबसे पहले बात आती है किसकी, न्यूक्लियर एनवेलप की। अब ये न्यूक्लियर एनवेलप क्या होता है भाई? तो nucleus is bounded by two nuclear membranes together called nuclear envelope. जिस तरीके से सेल को सराउंड करने वाली या बाउंड करने वाली जो मेम्ब्रेन है उसको आप कहते हो प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सिमिलरली न्यूक्लियस को भी बाउंड करने वाली होती है कौन, उसकी दो मेम्ब्रेन्स जिनको हम कहते हैं nuclear membranes, and these two nuclear membranes are collectively known as nuclear envelope. यानी कि दोनों ही न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को जब आप एक साथ बोलोगे तो कैसे बोल सकते हो उनको, आप न्यूक्लियर एनवेलप बोल सकते हो। एक होती है आउटर मेम्ब्रेन, जैसे कि ये यहाँ पे ये जो डायग्राम है इसमें मैं आपको बता देती हूँ कि ये क्या है आपके पास, ये है न्यूक्लियर एनवेलप की आउटर वाली मेम्ब्रेन, ये वाली पूरी आउटर वाली मेम्ब्रेन, और इसके अंदर आपको दिखाई देगी इनर वाली न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। तो इन दोनों ही न्यूक्लियर मेम्ब्रेन्स को कलेक्टिवली क्या बोलते हैं भाई, न्यूक्लियर एनवेलप बोलते हैं। कोई डाउट तो नहीं है इसमें? चलो, both the membranes have spaces between them. अब ऐसा नहीं है कि बिल्कुल एक दूसरे से चिपकी रहती हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, इनके बीच में बाकायदा हम बोलते हैं कि स्पेस होता है। तो और इस स्पेस का फ़ायदा उठाता है कौन, एक फ्लूइड, और आ जाता है इस स्पेस में। ठीक है, तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि this nuclear this space is filled with fluid. तो बाकायदा न्यूक्लियर एनवेलप की दोनों मेम्ब्रेन्स के बीच में जगह होती है, स्पेस होती है, और इस स्पेस में हम बोलते हैं कि फ्लूइड भी भरा होता है, फ्लूइड फिल्ड होता है। Okay, now nuclear envelope separates the nuclear contents from the cytoplasm. देखो जरा, जो काम प्लाज्मा मेम्ब्रेन कर रही थी सेल के कंटेंट के लिए, वही काम कौन कर रहा है? न्यूक्लियर एनवेलप कर रहा है। किसके लिए? न्यूक्लियस के कंटेंट के लिए। क्या समझा था मैंने आपको कि सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या करती है? सेल के अंदर का जो कंटेंट है उसको एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के कंटेंट के साथ मिक्स होने से बचाती है। सिमिलरली यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि हमारा जो, हमारी जो न्यूक्लियर एनवेलप है, मतलब न्यूक्लियस की जो न्यूक्लियर एनवेलप है वो क्या करती है? न्यूक्लियस के अंदर का जो कंटेंट है उसको सेल के, या आप बोल सकते हो कि न्यूक्लियस के बाहर, न्यूक्लियस के बाहर जो सेल का कंटेंट है उसके साथ मिक्स होने से बचाती है। अगर आपको ध्यान हो तो अभी भी मैंने आपको समझाया था कि हमारा जो साइटोप्लाज्म है उसमें साइटोसोल होता है। साइटोसोल में हम बोलते हैं कि देखो इधर पे, साइटोसोल में हम बोलते हैं कि नाइन्टी परसेंट क्या होता है? पानी होता है। इसके अलावा मिनरल्स होते हैं, शुगर्स होता है, अमीनो एसिड्स वगैरह होती हैं। यानी कि साइटोप्लाज्म में खुद के पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तभी तो वो क्या है, स्टोर हाउस है ना रॉ मटेरियल्स का। तो न्यूक्लियर एनवेलप क्या बोलेगी कि भाई न्यूक्लियस के अंदर का भी तो कंटेंट है और न्यूक्लियस के बाहर जो साइटोप्लाज्म है उसके पास भी अपना एक कंटेंट है, तो कहीं ये दोनों कंटेंट्स आपस में मिल ना जाएं, इसीलिए न्यूक्लियर एनवेलप आकर के न्यूक्लियस को सराउंड कर लेती है, उसको एनक्लोज कर लेती है। आई बात समझ में? चलो फिर इसके बाद में क्या बोला जा रहा है यहाँ पे कि this nuclear envelope separates the nuclear contents from the cytoplasm. It has minute pores on it for material exchange called nuclear pores. अब देखो यहाँ पे ये जो मैंने आपको पूरी न्यूक्लियर एनवेलप बना करके बताई थी, इसकी दोनों मेम्ब्रेन्स मैंने आपको बताई थी, लेकिन ज़रा देखो इन दोनों मेम्ब्रेन्स को मैंने कंप्लीटली, मतलब उसको कंप्लीट नहीं किया है मैंने, है ना। इन दोनों ही मेम्ब्रेन्स के, देखो दोनों मेम्ब्रेन्स के बीच में स्पेस तो होती है, लेकिन यहाँ पे अगर आप क्लियरली देखोगे, ऑब्जर्व करोगे, तो यहाँ पे कुछ कुछ जगहों पे मैंने न्यूक्लियर एनवेलप या मेम्ब्रेन नहीं बनाई है। कुछ कुछ जगहों पर मैंने न्यूक्लियर मेम्ब्रेन्स नहीं बनाई हैं। क्यों नहीं बनाई है? ऐसा है क्या कि मेरा मन नहीं था मेम्ब्रेन्स को कंप्लीट करने का? भाई अगर मुझे मेम्ब्रेन बनाना था तो मैं ऐसे भी तो बना सकती थी, क्यों नहीं बनाया मैंने? इसलिए नहीं बनाया क्योंकि इस न्यूक्लियर एनवेलप में प्रेजेंट होते हैं क्या, छोटे छोटे से पोर्स, जिन्हें हम कहते हैं प्यार से क्या, न्यूक्लियर पोर्स। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन माना कि सेल को सराउंड करती है लेकिन उसको आइसोलेट नहीं करती है। सिमिलरली न्यूक्लियर एनवेलप को ये चिंता तो होती है कि भाई न्यूक्लियस के अंदर का जो कंटेंट है वो साइटोप्लाज्म के कंटेंट के साथ कहीं जाकर के मिक्स ना हो जाए, इसीलिए हम आकर के उसको क्या कर लेते हैं, सराउंड कर लेते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि न्यूक्लियर एनवेलप क्या करे, सेल का जो न्यूक्लियस है उसको आइसोलेट कर दे कि अब इस न्यूक्लियस को कोई मतलब नहीं है, ये न्यूक्लियस रहे तो सेल के अंदर ही रहा है, लेकिन फिर भी इस न्यूक्लियस को सेल के बाकी किसी कंपोनेंट के साथ कोई कोई मतलब नहीं रह जाएगा कि ना कोई चीज़ न्यूक्लियस के अंदर जा पाएगी सेल से और ना कोई चीज़ न्यूक्लियस के बाहर जा पाएगी कहाँ, सेल में। ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि न्यूक्लियस की जो न्यूक्लियर एनवेलप है, इस एनवेलप में प्रेजेंट होते हैं क्या, छोटे छोटे से पोर्स, और इन्हीं पोर्स को हम क्या कहते हैं, इन्हीं पोर्स को हम कहते हैं न्यूक्लियर पोर्स। तो ये न्यूक्लियर पोर्स करते क्या है, बेसिकली सब्सटेंसेस का आना जाना जो एक्सचेंज है वो यहाँ पे अलाउ कर देते हैं। अगर आपको ध्यान हो तो अभी अभी मैंने आपको साइटोप्लाज्म के जो फंक्शन समझाए थे कि साइटोप्लाज्म क्या होता है, रॉ मटेरियल्स का एक स्टोर हाउस होता है कि जो भी मेटाबॉलिक प्रोसेसेस चलती हैं सेल के अंदर, उन प्रोसेसेस में जो भी रॉ मटेरियल लगते हैं, तो ये रॉ मटेरियल की सप्लाई कहाँ से आती है, साइटोप्लाज्म से ही आती है। तो ऐसा नहीं है साइटोप्लाज्म जो है ना सेल्फिश नहीं है कि साइटोप्लाज्म के अंदर मेरे अंदर जो एक्टिविटीज़ चलेंगी और उन एक्टिविटीज़ में जो रॉ मटेरियल लगेगा सिर्फ मैं उन्हीं को सप्लाई करूँगा, ऐसा नहीं है। न्यूक्लियस के अंदर भी जो एक्टिविटीज़ चल रही हैं, मेटाबॉलिक प्रोसेसेस चल रही हैं, तो वहाँ पे भी तो रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट होगी, तो वो कौन पूरी करेगा, तो बेचारा साइटोप्लाज्म ही करता है। तो जैसे कि हमारे न्यूक्लियस को कुछ चीज़ें सिंथेसाइज करनी है या किसी रॉ मटेरियल की ज़रूरत है, तो ये रॉ मटेरियल कहाँ से मिलेगा उसको, साइटोप्लाज्म से ही मिलेगा। तभी मिलेगा ना जब न्यूक्लियर एनवेलप इस सप्लाई को या इस you know transport को फैसिलिटेट करेगी। अगर न्यूक्लियर एनवेलप ने ठान ली कि नहीं कोई एक्सचेंज नहीं होगा, तो फिर न्यूक्लियस को अगर रॉ मटेरियल चाहिए भी होगा और साइटोप्लाज्म देने को तैयार भी रहेगा, फिर भी साइटोप्लाज्म से वो रॉ मटेरियल नहीं आ सकता न्यूक्लियस में। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियर एनवेलप अलाउ ही नहीं कर रही है। तो इसीलिए न्यूक्लियर एनवेलप में हम बोलते हैं कि प्रेजेंट होते हैं न्यूक्लियर पोर्स। नेक्स्ट क्या है, आ, अब आ जाता है अपना दूसरा वाला कंपोनेंट हमारे न्यूक्लियस का, जिसको हम कहते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। ये क्या है कि it is a fluid material present in the nucleus. जैसे कि हमने साइटोप्लाज्म के लिए पढ़ा था कि ये फ्लूइड मटेरियल होता है किसका, सेल का, वैसे ही हम बोल रहे हैं कि न्यूक्लियस का जो फ्लूइड मटेरियल है, यानी कि वो वाला फ्लूइड मटेरियल जो कि जिसको कि न्यूक्लियर एनवेलप क्या करती है, एनक्लोज करती है, उसी फ्लूइड मटेरियल को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। It contains raw materials, enzymes, proteins for the synthesis of nucleic acid. ठीक है, न्यूक्लिक एसिड की सिंथेसिस के लिए प्रोटीन्स वगैरह होते हैं, एंजाइम्स होते हैं, कुछ और रॉ मटेरियल्स भी होते हैं। इसके अलावा तो न्यूक्लियोप्लाज्म आपको समझ में आ गया, डायग्राम में चाहे तो आप देख भी सकते हो। ये क्या है, पूरी न्यूक्लियर एनवेलप है ब्राउन कलर की, और इसके अंदर आपको जो एक ग्रीन कलर का पूरा दिखाई दे रहा होगा बेसिकली पार्ट, ये क्या है, इसको हम कहते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। देखो यहाँ पे लिखा भी क्या है, है ना, लेबलिंग भी यहाँ पे की गई है कि ये क्या है, पूरा न्यूक्लियर एनवेलप। इस न्यूक्लियर एनवेलप में बीच बीच में क्या है, न्यूक्लियर पोर्स है, और इस एनवेलप के अंदर जो आपको ग्रीन कलर का फ्लूइड पोर्शन दिखाई दे रहा है, ये क्या है, न्यूक्लियोप्लाज्म है, जिसमें कि रॉ मटेरियल्स होते हैं और कई तरह की चीज़ें होती हैं। चलो फिर इसके बाद में क्या है, नेक्स्ट कंपोनेंट है क्रोमैटिन मटेरियल।
अब क्रोमेटिन मटेरियल क्या होता है, तो देखो यहाँ पे इसी डायग्राम में आपको न्यूक्लियोप्लाज्म में कुछ थ्रेड लाइक फिलामेंट्स या स्ट्रक्चर्स स्कैटर्ड दिखाई दे रहे होंगे, है ना। इसको अगर मैं थोड़ा सा और हाईलाइट कर दूं तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। देखो पूरे के पूरे न्यूक्लियोप्लाज्म में आपको कुछ इस तरीके के थ्रेड लाइक फिलामेंट्स या स्ट्रक्चर्स स्कैटर्ड दिखाई दे रहे होंगे। या आप ये भी बोल सकते हो कि ये फिलामेंट्स क्या कर रहे हैं, एक डिफ्यूज नेटवर्क बना दे रहे हैं, कहाँ, न्यूक्लियोप्लाज्म में, न्यूक्लियस के न्यूक्लियोप्लाज्म में। और इन्हीं थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स को या फिलामेंट्स को हम क्या कहते हैं, क्रोमैटिन मटेरियल कहते हैं। अब आप बोलोगे कि मैम ये जो क्रोमैटिन मटेरियल है ना, ये क्या कर रहा है, ये हमारे न्यूक्लियस के न्यूक्लियोप्लाज्म को डर्टी उसकी अपीयरेंस बना रहा है। अगर ये नहीं होते क्रोमैटिन मटेरियल तो कितना बढ़िया होता, बढ़िया ब्राउन कलर की जो है ना न्यूक्लियर एनवेलप हम बनाते हैं अपने डायग्राम में और ग्रीन कलर का उसके अंदर का न्यूक्लियर न्यूक्लियोप्लाज्म बना देते। लेकिन इस न्यूक्लियोप्लाज्म में ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स पड़े हुए हैं ना, ये इसकी अपीयरेंस को बुरा बना रहे हैं, इसको हटा दो। तो अगर इसको आप हटा दोगे ना तो काफ़ी दिक्कत होने वाली है। दिक्कत क्यों होने वाली है? क्योंकि ये जो क्रोमैटिन मटेरियल है ना, ये काफ़ी काम का होता है। कैसे काम का होता है? अभी तो आपको लग रहा होगा कि ये क्रोमैटिन मटेरियल जो है ना फिलामेंट्स की तरह है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है और ऐसे ही पड़ा हुआ है न्यूक्लियोप्लाज्म में। लेकिन जब बात आती है सेल डिवीजन की, सेल डिवीजन आप सभी को पता है ना, प्रीवियस सेशन में हमने डिस्कस किया है कि भाई आ, हमारे पास बहुत सारा बहुत सारे सेल्स होते हैं। जैसे कि एक कोई छोटा सा ऑर्गेनिज्म है, अमीबा है, उसकी बॉडी में तो एक ही सेल है। लेकिन अगर हम बात करेंगे किसकी, एक ह्यूमन बेबी की, तो ह्यूमन बेबी जब छोटा सा होता है, न्यू बॉर्न बेबी, वो तो इतना सा होता है, लेकिन जैसे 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 वो बड़ा होगा उसकी बॉडी की ग्रोथ होगी, डेवलपमेंट होगी, है ना। तो ऐसा तो है नहीं कि जन्म से उसकी बॉडी में जितने सेल्स थे हमेशा वो उतने ही रहेंगे, और जब वो बड़ा होगा उसकी हाइट बढ़ेगी, जब उसकी ग्रोथ होगी तो वो जो नंबर ऑफ सेल्स हैं वो उतने ही रहेंगे, बस क्या होगा वो सेल्स जो है ना लंबे लंबे होते जाएंगे, मोटे मोटे होते जाएंगे। ऐसा नहीं होता। जब ग्रोथ और डेवलपमेंट होती है ना तो नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज होते हैं, और ये नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज कैसे होंगे, कहाँ से आएंगे नए सेल्स? तो प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही नए सेल्स आते हैं। और कैसे आते हैं प्री एग्जिस्टिंग सेल से नए सेल? जो प्री एग्जिस्टिंग सेल है वो क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, वो डिवीजन करते हैं। और इस डिवीजन के कारण, जैसे कि आपके पास एक सेल है, इस सेल में क्या हुआ, डिवीजन हुआ, और इस डिवीजन से क्या बन गए, दो नए सेल बन गए। अब इन दोनों ही सेल्स में क्या हुआ, डिवीजन हो गया। इस डिवीजन से क्या होगा, दो नए, मतलब कि एक इस सेल से दो नए सेल बन जाएंगे और इस वाले सेल से भी दो नए सेल बन जाएंगे। यानी कि इनिशियली हमारे पास एक ही सेल था, लेकिन अब हमारे पास कितने सेल हो गए हैं, चार सेल हो गए हैं। कैसे हुए हैं चार सेल? क्योंकि जो प्री एग्जिस्टिंग सेल था वही अपने आप को क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है। तो जिस समय सेल डिवीजन का, जब तक ये सेल डिवाइड नहीं कर रहा होता तब तक आपको सेल के न्यूक्लियस के न्यूक्लियोप्लाज्म में जो क्रोमेटिन मटेरियल है वो कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, स्कैटर्ड दिखाई देता है, फैला हुआ दिखाई देता है। लेकिन जैसे ही कोई भी सेल अपने डिवीजन की स्टेट में पहुंचता है, तो जैसे ही वो अपने डिवीजन की स्टेट में जाएगा, ये जो क्रोमेटिन मटेरियल होगा ना, ये कंडेंस हो जाएगा।
अभी तो फैला हुआ है, मस्त नेटवर्क बना के रखा है इसने, डिफ्यूज नेटवर्क, लेकिन जैसे ही सेल डिवीजन की बारी आएगी, ये जो क्रोमेटिन मटेरियल होगा ना वो क्या करेगा, बेसिकली कंडेंस हो जाएगा। और कंडेंस होने के बाद, कंडेंस होने के बाद में जो है क्या बना लेगा वो, बेसिकली क्रोमोसोम बना लेगा। अभी जब सेल अपने नॉन डिवाइडिंग स्टेज में है तो उसके न्यूक्लियस के न्यूक्लियोप्लाज्म में है क्रोमेटिन मटेरियल। जैसे ही वो डिवीजन के स्टेट में आएगा, जो क्रोमेटिन मटेरियल है वो कंडेंस हो जाएंगे और कंडेंस होने के बाद में क्या बना लेते हैं, कुछ स्ट्रक्चर बना लेते हैं, कंडेंस्ड स्ट्रक्चर बना लेते हैं। और इसी कंडेंस्ड स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, क्रोमोसोम कहते हैं, जो कि कुछ इस तरीके का दिखता है। तो कहाँ तो हमारे पास ऐसे थ्रेड लाइक सब्सटेंसेस या थ्रेड लाइक नेटवर्क पड़ा हुआ है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स पड़े हुए हैं। यही थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स कंडेंस हो जाते हैं और कंडेंस होकर क्या बनाते हैं, ये क्रोमोसोम बनाते हैं। तो इसीलिए मैंने बोला था कि क्रोमेटिन मटेरियल जो है ना वो काम की चीज़ है। ये नहीं कि अगर वो हमारे न्यूक्लियोप्लाज्म में जो है ना उसको डर्टी अपीयरेंस दे रहा है, खराब अपीयरेंस दे रहा है, तो उसको वहाँ से हटा लो। हटाओगे तो समस्या हो जाएगी। क्यों समस्या हो जाएगी, चलो और आगे समझते हैं। तो ये जो क्रोमोसोम है, अब आप बोलोगे कि चलो मान लिया मैम कि जैसे ही सेल का डिवीजन हुआ, मतलब सेल अपनी डिवाइडिंग स्टेज तक आया, तो जो क्रोमेटिन मटेरियल है वो कंडेंस हो गया, सिकुड़ गया, और सिकुड़ के उसने क्या बना लिया, क्रोमोसोम बना लिए। लेकिन इस क्रोमोसोम का हम क्या करेंगे? तो भाई ये जो क्रोमोसोम है ये भी बहुत काम की चीज़ है। कैसे का, काम की चीज़ है? इन क्रोमोसोम में हम बोलते हैं कि ये जो क्रोमोसोम है किसका बना होता है, एक क्रोमोसोम डीएनए का बना होता है, प्रोटीन्स का बना होता है। ठीक है, कैसे इसको समझें? तो ये जो क्रोमोसोम है ना, इसको आप पकड़ करके खींचो, इसको आप जैसे ही पकड़ करके खींचोगे तो आपको ऐसा दिखाई देगा कि दो आपके पास ऐसी रोप्स हैं और ये दोनों रोप्स क्या है, आपस में ऐसी घूमी हुई है, जैसे हम चोटी बनाते हैं ना, ये देखो चोटी बनी है ना मेरी, वैसे ही जब आप इस क्रोमोसोम को पकड़ के खींचोगे तो आपको समझ में आएगा कि हमारे पास क्या है, दो रोप्स हैं। हमारे पास नहीं, मतलब इस क्रोमोसोम के पास क्या है, दो रोप्स हैं और दो रस्सियां हैं, और ये दोनों रस्सियां क्या है, आपस में ऐसे कुछ तरीके से फंसी हुई हैं, कुछ इस तरीके से। इसे हम क्या कहते हैं, डीएनए कहते हैं। आपको यहाँ पे इमेज में भी दिखाई दे रहा होगा, इस क्रोमोसोम को जब हम पकड़ के खींचते हैं तो आपको दो रोप्स आपस में कॉइल्ड दिखाई देंगी। तो इसी को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं डीएनए। नाम सुना होगा डीएनए का। खैर, इस डीएनए को भी जब आप और आगे खींचोगे ना तो आपको मिलेंगे क्या, कुछ सेगमेंट्स। क्या मिलेंगे, डीएनए पे कुछ सेगमेंट्स दिखाई देंगे जिनको हम कहते हैं क्या, प्यार से जीन। और ये जीन क्या होती हैं, ये जीन्स हम बोलते हैं कि होती हैं हमारी हेरेडिटरी यूनिट्स। क्या होती हैं, हेरेडिटरी यूनिट्स होती हैं। क्या, क्या मतलब है इनका, तो जीन्स बेसिकली जो है ना कैरेक्टर्स की इंफॉर्मेशन रखती हैं अपने पास। कि अगर मैं बोलूं कि आ, आपके पापा की आंखों का कलर जो है वो कैसा है, ब्लैक है। तो वो ब्लैक क्यों है? क्योंकि उनके बॉडी में जो सेल है, सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर जो क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम के अंदर जो डीएनए है, डीएनए के ऊपर जो जीन बैठा हुआ है, उस जीन के पास क्या कैरेक्टर है, आंखों के कलर का ब्लैक है। वो जीन बता रहा है कि भाई आंखों का कलर क्या होना चाहिए, ब्लैक होना चाहिए। इसीलिए आपके पापा की आंखों का कलर क्या है, ब्लैक है, क्योंकि ये जीन क्या हो रहा है, एक्सप्रेस हो रहा है उनकी बॉडी में। ये जीन बता रहा है कि भाई आंखों का कलर होना तो चाहिए, कैसा होना चाहिए, काला होना चाहिए, इसीलिए आंखों का कलर क्या हो गया, ब्लैक हो गया। आपकी मामा की आंखों का कलर क्या है, सपोज ब्लू है, तो ब्लू क्यों है, क्योंकि उनके बॉडी में जो सेल है, सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर जो क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम के अंदर जो डीएनए है, डीएनए के ऊपर जो जीन बैठा हुआ है, वो जीन बता रहा है कि भाई आंखों का कलर होना चाहिए क्या, ब्लू। ब्लू कैरेक्टर किसके पास है, जीन के पास है, इसलिए मामा की आंखों का कलर क्या हो गया, ब्लू हो गया। अब सपोज हम बोलते हैं कि आ, आपकी आंखों का कलर क्या होगा, भाई आपके पापा का कलर ब्लैक हो गया, आपकी मम्मा की आंखों का कलर हम बोलते हैं कि ब्लू हो गया। सपोज आपकी आंखों का कलर क्या हो गया, ब्लैक हो गया, तो आप बोलोगे कि हमारी आंखों का कलर ब्लैक क्यों था, हमको तो मम्मा जैसी आंखें चाहिए थी, हमको तो ब्लू कलर की आईज चाहिए थी, ब्लैक क्यों हो गई? वो इसलिए हो गई क्योंकि पापा की आंखों का जो कलर है उसको कौन बता रहा था, जीन बता रहा था, है ना। यही क्रोमोसोम्स बेसिकली देखा जाए तो यही क्रोमोसोम्स या बोल सकते हो कि जो डीएनए है ना, वो हमको हमारे पापा से मिले और हमको हमारी मम्मा से भी मिले। पापा के डीएनए के ऊपर जो जीन था ना वो डोमिनेंट था। ऐसा नहीं है कि मम्मा की आंखों का जो कलर है उसका जीन हम तक नहीं आया था, बिल्कुल आया था, लेकिन पापा की आंखों के कलर का जो जीन है वो डोमिनेंट था। उसने बोला कि नहीं, हम ही एक्सप्रेस होंगे, इसीलिए आपकी आंखों का कलर क्या हो गया, ब्लैक हो गया। अगर ब्लू कलर की आंखों का जो जीन है जो कि आपको अपनी मम्मा से मिला है, अगर वो डोमिनेंट होता ना तो वो एक्सप्रेस हो जाता। देखो जो डोमिनेंट होता उसकी चलती है, है कि नहीं। तो अगर ब्लू कलर की आंखों का जो जीन है अगर वो डोमिनेंट होता तो फिर आपकी आंखों का कलर ब्लू हो जाता, जैसी आपको चाहिए थी वैसी हो जाती। लेकिन अभी आपके पास वो वाली आंखों का कलर नहीं आया, ब्लैक कलर की आंखों का कलर आया। तो आप बोलोगे कि मैम ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है, माँ ये तो चलो ये समझ में आ गया कि हाँ आ, कि एक पापा की आंखों का कलर ब्लैक क्यों है, क्योंकि उनके बॉडी में जो सेल है, सेल में जो डीएनए है, मतलब न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में जो क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम में जो डीएनए है, डीएनए के ऊपर जो जीन है, वो जीन क्या बता रहा है कि हाँ आई कलर कैसा होगा, ब्लैक होगा। मामा की आंखों का जो कलर है वो ब्लू क्यों हुआ, क्योंकि उनके डीएनए में जो जीन है वो जीन बता रहा था कि भाई आई कलर होगा ब्लू। लेकिन हम कहाँ से आ गए बीच में, हमारी आंखों का कलर ग्रीन भी तो हो सकता था, ब्राउन भी तो हो सकता था, ये ब्लैक और ब्लू के बीच में हम फंस के क्यों रह गए? वो इसलिए रह गए क्योंकि जब देखो इधर पे हम बोलते हैं कि जब भी रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है, वैसे देखा जाए तो ये चैप्टर हमें और आगे पढ़ना है, है ना, मेरे ख्याल से अपना जो नेक्स्ट चैप्टर है वो रिप्रोडक्शन वाला ही है, वहाँ पे भी हम पढ़ लेंगे डिटेल में। लेकिन अभी के लिए आप ये समझ लो कि जब भी रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है तो होता क्या है कि मेल की बॉडी से आता है क्या स्पर्म और फीमेल की बॉडी से आता है क्या ओवम, या आप इसको एग भी बोल सकते हो अभी सिंपल भाषा में। मेल की बॉडी से आया क्या एक स्पर्म और फीमेल की बॉडी से आया क्या एक एग। अब आप बोलोगे स्पर्म और एग क्या है, तो ये दोनों भी क्या है, एक एक सेल ही है। स्पर्म भी एक सेल होता है और एग भी क्या होता है, ये एक सेल होता है। ये कहाँ से आया है, ये आता है मेल की बॉडी से, और एग कहाँ से आता है, ये आता है फीमेल की बॉडी से। खास बात क्या होती है कि इस स्पर्म और इस एग में क्या प्रेजेंट होते हैं, क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं। मेल की बॉडी में जो क्रोमोसोम होते हैं वही क्रोमोसोम आ जाता है कहाँ, इस स्पर्म में। फीमेल की बॉडी में जो क्रोमोसोम होते हैं वो आ जाता है कहाँ, इस एग में। फिर जब इस एग और स्पर्म का फ्यूजन होता है तो हम बोलते हैं कि क्या बन जाता है, एम्ब्रियो या जाइगोट बन जाता है। क्या बन जाता है, जाइगोट बन जाता है। और इसी जाइगोट से हम बोलते हैं कि एक नया ऑफस्प्रिंग या बच्चा जो है डेवलप हो जाता है, ग्रो कर जाता है। तो यहाँ पे हुआ क्या, ये जो स्पर्म आया था इसमें भी क्रोमोसोम था, क्रोमोसोम पे डीएनए था, डीएनए पे जीन थी। कौन सी जीन थी, तो हम बोलते हैं कि सपोज कर्ली हेयर की जीन थी, है ना, कि जीन क्या बोल रहा था कि बालों का टेक्सचर कैसा होगा, कर्ली हेयर का होगा। ये जो एग है, एग के पास भी हम बोलते हैं कि डीएनए होगा, भाई होगा, उसमें क्या बड़ी बात है। तो डीएनए के ऊपर हम बोलते हैं कि जीन होगा। जीन क्या बोलेगा कि बालों का जो टेक्सचर है वो कैसा होना चाहिए, स्ट्रेट होना चाहिए, यानी कि बाल कैसे होंगे, स्ट्रेट होंगे, ठीक है। अब ये दोनों ही जीन्स कहाँ आए हैं, जाइगोट में आए हैं। इसी जाइगोट से हम बोलते हैं कि बच्चा डेवलप हो जाएगा। अब बच्चे में दोनों जीन्स आए हैं कि बच्चे के बाल जो हैं वो स्ट्रेट भी हो सकते हैं और बच्चे के बाल कर्ली भी हो सकते हैं, लेकिन हम बोलते हैं कि कर्ली वाला जो जीन है वो डोमिनेंट है, उसने बोला कि ना मेरी चलेगी, तो वो वाला जीन एक्सप्रेस हो गया और बच्चे के बाल का जो कलर है वो क्या हो गया, सॉरी बच्चे के जो बाल हैं वो कैसे हो गए, कर्ली हो गए। आई बात समझ में? तो हम जीन्स को क्या बोलते हैं भाई, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बताना क्या चाह रही हूँ कि आज हमारे पास जो भी फीचर्स है ना वो हमको कहाँ से मिले हैं, हमारे माँ बाप से ही मिले हैं। आज हम बोलते हैं कि हमारी हाइट किस किस पे गई है, पापा पे गई है। अगर हमारी हाइट लंबी है इसका मतलब क्या कि हमारे घर में हमारा कोई एक पेरेंट जो है ना वो लंबा है। सपोज हमारी मम्मा लंबी है, तो अगर हम लंबे तो क्यों लंबे, क्योंकि हमारी मम्मा लंबी है। अगर हमारी आंखों का कलर कैसा है, ब्लैक है, तो क्यों है कि पापा मम्मी किन्हीं का तो किन्हीं दोनों का तो मतलब कलर जो है ना वो ब्लैक रहा होगा, इसलिए हमारी आई कलर भी क्या हो गई है, ब्लैक हो गई है। इसके अलावा अगर हमारे पास बाल कैसे हैं, कर्ली हैं, तो क्यों कर्ली हैं, पापा के कर्ली होंगे, मम्मी के कर्ली होंगे, इसलिए। हमारी नाक अगर ऐसी है तो क्यों है, मम्मी पापा की नाक का शेप ऐसा होगा। तो कुल मिलाकर के कंक्लूजन ये निकला कि हमारे पास आज के टाइम पे जो भी फीचर्स होते हैं ना वो फीचर्स क्यों है ऐसे, क्योंकि हमारे माता पिता के पास ऐसे फीचर हैं। कई बार आपने लोगों को बोलते हुए सुना होगा कि अरे ये तो बिल्कुल अपने पापा पे गई है, या ये तो बिल्कुल अपनी मम्मा पे गया है। क्यों गया है? क्योंकि आपके फीचर्स आपके मम्मा जैसे ज़्यादा, मतलब मम्मा की फीचर्स को ज़्यादा रिजेंबल करते हैं, आपके जो फीचर्स हैं वो आपके पापा की फीचर्स को ज़्यादा रिजेंबल करते हैं। तो जैसे माँ बाप होते हैं ना वैसे ही बच्चे भी दिखाई देते हैं। बच्चे वैसे क्यों दिखाई देते हैं? क्योंकि जब रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है तो ये जीन्स क्या होती हैं, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाती हैं। आप खुद ही सोचो, अगर जो जीन है वो हमको, वो हमारे पेरेंट्स से हमारे अंदर नहीं आई तो क्या हम हमारे पेरेंट्स जैसे दिखाई देंगे? क्योंकि अल्टीमेटली कैरेक्टर तो जीन ही डिसाइड कर रहा है ना कि अगर बाल होने हैं तो कैसे होने हैं, करली होने हैं या स्ट्रेट होने हैं। अगर जीन ही नहीं आएगा तो ये कौन डिसाइड करेगा कि बालों का टेक्सचर कैसा होगा? तो इसीलिए जीन्स को हम क्या कहते हैं, हेरिडिटरी यूनिट्स कहते हैं कि भाई इनमें क्या होता है, ये फीचर्स को डिफाइन करने वाले होते हैं। नेक्स्ट जनरेशन कैसी होगी, बेसिकली एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ये जाते हैं और डिसाइड करते हैं कि हाँ भाई नेक्स्ट जनरेशन कैसी होने वाली है, उसके पास फीचर्स क्या-क्या होने वाले हैं। क्लियर है इतना? तो देखो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि क्रोमेटिन मटेरियल यहाँ पे हो गया। तो ड्यूरिंग सेल डिवीजन देखो fine filaments present in non dividing cells is called chromatin material. Fine filaments जो कि नॉन डिवाइडिंग सेल में प्रेजेंट होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, क्रोमेटिन मटेरियल्स कहते हैं। They form a diffuse network in the nucleoplasm. Nucleoplasm में एक डिफ्यूज नेटवर्क बना देते हैं। During cell division they condense to form thick chromosomes. अब chromosomes are thread like structures present in the nucleus and become visible only during cell division. Each chromosome बना होता है डीएनए का और प्रोटीन का, ठीक है। इन सब पॉइंट्स को जो है ना आप हाईलाइट करते जाओ, स्टार मार्क करते जाओ। तो DNA is most important component of a chromosome. DNA हम बोलते हैं कि किसी भी क्रोमोसोम का सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। Next, the DNA possesses all the necessary information for the cell to function. The specific DNA segments, DNA के कुछ स्पेसिफिक सेगमेंट्स होते हैं जिनको हम क्या कहते हैं, जीन्स कहते हैं। Genes are the which are the units of inheritance. इनको हम क्या कहते हैं, जीन्स को, these are the units of inheritance. The function of chromosome is to transfer the characteristics from parents to the offspring through the genes, which is called inheritance. Inheritance का मतलब क्या कि वो चीज़ जो कि हमारे पेरेंट्स के पास थी उनसे कहाँ आ गई है, हमारे पास आ गई है। हमारे जब आगे जाकर के बच्चे होंगे तो हमारे बच्चों के पास भी वो चीज़ आ जाएगी। तो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जब कोई चीज़ आती है उसे हम क्या कहते हैं, इनहेरिटेंस कहते हैं। तो क्रोमोसोम्स के लिए बोला जा रहा है, जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि अगर क्रोमेटिन मटेरियल हमारे न्यूक्लियस के न्यूक्लियोप्लाज्म को जो है ना एक अच्छी अपीयरेंस नहीं दे रहा है तो हटा दो क्रोमेटिन मटेरियल को। ऐसा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि जब सेल अपने डिवीजन स्टेट में जाएगा तो बेसिकली जो ये क्रोमेटिन मटेरियल जो है यही कंडेंस होकर बनाएगा क्या, क्रोमोसोम। इसी क्रोमोसोम के ऊपर होता है क्या, डीएनए। भाई क्रोमोसोम किसका बना है, डीएनए का और प्रोटीन का। डीएनए के स्पेसिफिक सेगमेंट्स में क्या प्रेजेंट होते हैं, जीन्स प्रेजेंट होते हैं। क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, अगर हम क्रोमेटिन मटेरियल को ही हटा देंगे तो फिर जीन्स भी तो हट जाएंगी। तो the function of chromosome is to transfer the characters from the parents to the offspring through the genes. जब आ, हम बोलते हैं कि रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है तो क्या होगा, जब स्पर्म बनेगा, जब ओवा या एग बनेगा, तो ये जो क्रोमोसोम्स होंगे ये पेरेंट्स से कहाँ आ जाएंगे, बच्चों में आ जाएंगे। इन क्रोमोसोम्स के ऊपर होता है डीएनए, डीएनए के ऊपर होता है जीन्स। तो जीन्स हम बोलते हैं कि हमारे पेरेंट्स से कहाँ आ गई हैं, नेक्स्ट जनरेशन में आ गई हैं, हम में आ गई हैं। फिर इसके बाद में क्या बोला गया यहाँ पे, gene is a unit of inheritance in living organisms which is transferred from parent to offspring during reproduction and determines some characteristics characteristic feature of the offspring. ये क्या करता है जीन, ये ऑफस्प्रिंग में कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर को जो है डिटरमाइन करता है। फिर thus genes control the transfer of hereditary characteristics from parents to offsprings, कि कौन कौन से कैरेक्टर्स आने हैं माँ बाप से बच्चों में, उसको कौन कंट्रोल करता है, हमारे जीन्स ही कंट्रोल करते हैं। This means that our parents pass on some of their characteristic features to us through their genes. इसका मतलब क्या कि हमारे माँ बाप ने अपने कुछ कैरेक्टर्स हमको ट्रांसफ़र कर दिए। कैसे ट्रांसफ़र कर दिए हैं, इनहेरिट कर दिए। कैसे, तो जीन्स के थ्रू, क्योंकि उनकी बॉडी से जीन्स निकल के कहाँ आ गए, हमारी बॉडी में आ गए हैं। तो इसीलिए हमारे पास कुछ उनके फीचर्स जो हैं आ चुके हैं। It is the genes inherited from our parents which are responsible for our various body features. ये जीन्स ही होते हैं हमारी बॉडी में जो कि हमको हमारे पेरेंट्स से मिले हैं, इनहेरिट हुए हैं, जिसके कारण हमारे पास वेरियस बॉडी फीचर्स होते हैं। क्या अब आपको पूरा रिलेशन समझ में आया, कहानी समझ में आई? ओके, फिर इसके बाद में it is the genes on the chromosomes which decide all sort of things about us, say the colour of our eyes, the look of our hair, the shape of our nose, our complexion, our appearance, etc. For example, if our father has brown eyes, we may also have brown eyes due to the gene of brown eye color coming from him. तो उनकी, जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे एग्जांपल दिया है क्या कि पापा की आंखों का कलर कैसा है, ब्राउन है। क्यों ब्राउन है? क्योंकि उनके सेल में जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में जो डीएनए है, डीएनए में जो जीन है, वो जीन बोल रहा है कि आंखों का कलर होना चाहिए ब्राउन। अब यही जीन जब रिप्रोडक्शन होगा तो ये जीन हम बोलते हैं कि हमारी आ, मतलब कि ऑफस्प्रिंग की बॉडी में आ जाएगा, है ना, बच्चे की बॉडी में आ जाएगा। फिर ये जीन जैसे ही आएगा बच्चे की बॉडी में, अगर ये जीन डोमिनेंट हुआ तो बच्चे की आंखों का कलर भी कैसा हो जाएगा, ब्राउन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जीन तो आ ही चुका था।
And if our mother has curly hair, then we may also inherit curly hair through the genes coming from her. ठीक है? However, usually the different combinations of genes from both the parents, father and mother, result in different characteristics in the offspring. अब कभी-कभी ऐसा भी होता है कि मम्मी की आंखों का कलर कैसा है, ब्राउन है, पापा की आंखों का कलर कैसा है, सपोज ब्लैक है, लेकिन बच्चों की आंखों का कलर कैसा हो गया, ब्लू हो गया। अब ये बात तो समझ में नहीं आई भाई, अभी तक तो हम यही पढ़ रहे थे कि जो हमको हमारे फीचर्स मिले हैं वो हमको हमारे माँ बाप से ही मिलते हैं। तो अगर ऐसा है तो बच्चे अपने माँ बाप की ट्रू कॉपी क्यों नहीं होते? जैसे कि आपको आपके किसी रिश्तेदार ने आके बोला होगा कि अरे तुम तो बिल्कुल अपने पापा जैसे दिखते हो, तो पापा जैसे दिखते होगा मतलब क्या कि आप क्या अपने फादर की एग्जैक्ट कॉपी हो कि ये रहे आपके पापा और ये रहे आप, कि अगर आप दोनों साथ में मार्केट में जाओ तो कोई डिफ्रेंशिएट ही ना कर पाए कि बेटा कौन है बाप कौन है। क्यों? क्योंकि दोनों एक जैसे दिख रहे हैं। ऐसा नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि माना कि कुछ कैरेक्टर्स जो है ना हमको हमारे पेरेंट्स से मिल जाते हैं जीन्स के बदौलत, कि जीन्स जो है ना इनहेरिट होकर के आ रहे हैं हमारे पेरेंट्स से कहाँ, हमारी बॉडी में, इसलिए हमारे कुछ फीचर्स कुछ कैरेक्टर्स जो है हमारे मम्मी पापा से मिलते हैं। लेकिन हुआ क्या कि जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि पापा की आंखों का कलर ब्लू ब्लैक, मम्मी की आंखों का कलर कैसा है, ब्राउन है, लेकिन बच्चे की आंख का कलर कैसा हो गया, ब्लू हो गया। तो ऐसा क्यों हुआ? क्या उसको जीन्स नहीं मिले थे? अरे बिल्कुल मिले थे। ब्लैक कलर की आंखों का जो मतलब ब्लैक आई का जो आ, आई का जो ब्लैक कलर है उसका जीन आया था बच्चे के पास, आई का जो ब्लू ब्राउन कलर है उसका जीन भी आया था बच्चे के पास। लेकिन हुआ क्या, कुछ हम बोलते हैं कि you know यहाँ पे हम बोलते हैं कि कॉम्बिनेशंस हो गए, कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन हुआ दोनों जीन्स का आपस में वो मिल गए, जिसके कारण बच्चे की आंखों का जो कलर है वो क्या हो गया, ब्लू हो गया। तो ब्राउन कलर की आंखों का आंखों का जो ब्राउन कलर है उसका जीन भी आया था, आंखों के ब्लैक कलर होने का जो जीन है वो भी आया था, लेकिन कुछ डिफरेंट कॉम्बिनेशंस बन गए और इस डिफरेंट कॉम्बिनेशन से हम बोलते हैं कि आंखों का कलर कैसा हो गया, ब्लू हो गया। तो इसीलिए माना कि हमको हमारे फीचर्स जो है ना मिलते हैं हमारे माँ बाप से जीन्स की बदौलत, क्योंकि जीन्स इनहेरिट होते हैं, लेकिन फिर भी हम एकदम ट्रू कॉपी नहीं होते हैं अपने पेरेंट्स के। कुछ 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 चीज़ें मिलेंगी, बाल मिलेंगे, कॉम्प्लेक्शन मिलेगा, है ना, मम्मा गोरी तो हम भी गोरे हो जाएंगे या पापा गोरे तो हम भी गोरे हो जाएंगे, लेकिन कुछ चीज़ें आपको अलग भी दिखाई देंगी। तो वो अलग दिखाई क्यों देती हैं? क्योंकि जो भी कैरेक्टर्स आए थे उनके बीच में कुछ ऐसा you know combination बैठा कि उस कॉम्बिनेशन से निकल करके एक अलग ही कैरेक्टर बन गया कि ना ब्लू कलर की ना ब्लैक कलर की आंखें, ना ब्राउन कलर की आंखें, ब्लू कलर की हो गई। वो वही बोला गया है यहाँ पे कि however usually the different combinations of genes from both the parents, father and mother, result in different characteristics in the offspring.
फिर नेक्स्ट क्या है हमारे पास, तो ये पूरी कहानी थी किसकी, क्रोमेटिन मटेरियल की, जो कि न्यूक्लियोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है। अब क्रोमेटिन मटेरियल के अलावा न्यूक्लियोप्लाज्म में न्यूक्लियोलस भी होता है। ये क्या होते हैं बेसिकली, ये टाइनी राउंड स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको हम न्यूक्लियोलस कहते हैं, जिनको कि हम माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं, ठीक है। फिर, फिर क्या है अपने पास, न्यूक्लियर मैट्रिक्स। तो it is the network of fine criss crossing protein containing fibrils which are joined to the nuclear envelope by their ends. तो अगर आप न्यूक्लियोप्लाज्म के न्यूक्लियर मैट्रिक्स को देखोगे तो वहाँ पे आपको कुछ फिलामेंट्स दिखाई देंगे जो कि एक तरफ से जो न्यूक्लियर एनवेलप है उससे अटैच होते हैं। ये करते क्या है बेसिकली, सेल का शेप मेंटेन करने में हेल्प करते हैं। Red blood cells however do not have a nucleus. हमारी आरबीसीज होती है ना, उनमें तो न्यूक्लियस होता ही नहीं, ऐसा नहीं कि कभी होता ही नहीं है, होता है, लेकिन जैसे जैसे वो मैच्योर होते, होती जाती है वैसे वैसे उनका जो न्यूक्लियस है वो गायब हो जाता है, ठीक है। आई आपको बात समझ में? तो ये कहानी थी किसकी, हमारे पूरे न्यूक्लियस की। तो न्यूक्लियस में क्या क्या कंपोनेंट होता है जल्दी से एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले तो न्यूक्लियर एनवेलप होती है, दो मेम्ब्रेन की बनी होती है, दोनों मेम्ब्रेन के बीच में स्पेस होती है, उस स्पेस में फ्लूइड भरा होता है। इन मेम्ब्रेन्स में हम बोलते हैं कि जगह भी होती है, पोर्स भी प्रेजेंट होते हैं जिसको हम कहते हैं न्यूक्लियर एनवेलप, जो कि क्या करते हैं, सॉरी न्यूक्लियर पोर्स कहते हैं। और ये पोर्स क्या करते हैं, ये न्यूक्लियर पोर्स जो भी सब्सटेंसेस का जो आना जाना होता है उसको वो फैसिलिटेट करते हैं कि हाँ जो भी सब्सटेंसेस का जो एक्सचेंज है वो चलता रहे between the nucleoplasm and the cytoplasm of the cell. इसके अलावा न्यूक्लियस के अंदर हम बोलते हैं कि प्रेजेंट होता है क्या, न्यूक्लियोप्लाज्म, और इस न्यूक्लियोप्लाज्म में, इस न्यूक्लियोप्लाज्म में हम बोलते हैं कि क्या होगा भाई, फ्लूइड मटेरियल होता है ये हमारे न्यूक्लियस का, रॉ मटेरियल्स अलग अलग प्रेजेंट होते हैं। इसी में क्रोमेटिन मटेरियल प्रेजेंट होता है जिसमें कि हम बोलते हैं कि जब सेल डिवाइड करता है तो ये कंडेंस हो जाता है किसमें, आ, हम बोलते हैं कि क्रोमोसोम में। क्रोमोसोम के ऊपर क्रोमोसोम बने होते हैं डीएनए के प्रोटीन्स के, डीएनए को के ऊपर कुछ स्पेसिफिक उसके सेगमेंट होते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, जीन्स बोलते हैं। और ये जीन्स क्या करते हैं, कैरेक्टर्स को बेसिकली डिफाइन करते हैं कि कौन सा कैरेक्टर कैसा होने वाला है। जब रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है तो यही जीन्स पेरेंट्स से निकल के कहाँ आ जाती हैं, ऑफस्प्रिंग में आ जाती हैं। और जब ये जीन बच्चे में जाकर के एक्सप्रेस होंगी तो बच्चे के पास भी वही कैरेक्टर आ जाएगा जो कि माँ बाप के पास या मतलब पेरेंट्स के पास है वो वाला, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, इनहेरिटेंस कहते हैं। तो हमारी जो जीन्स हैं वो क्या है, यूनिट है इनहेरिटेंस की, कि जब भी इनहेरिटेंस होगा यानी कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जब भी कोई चीज़ जाएगी तो वो कौन होगी, वो जीन ही होगी। जीन अपने साथ क्या करते हैं, कैरेक्टर्स लेकर के जाते हैं, इसीलिए बच्चे माँ बाप जैसे दिखाई देते हैं। इसके अलावा क्रोमेटिन मटेरियल के अलावा न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होता है न्यूक्लियोप्लाज्म में, और हम बोलते हैं कि नेक्स्ट क्या होगा हमारे पास, न्यूक्लियर मटेरियल, न्यूक्लियर मैट्रिक्स। ये पूरी कहानी है किसकी, न्यूक्लियस की। I hope सभी को समझ में आ गई होगी। हाँ, तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यूकैरियोटिक सेल्स क्या होते हैं, तो यूकैरियोटिक सेल जिसमें कि ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट है। अब आप बोलोगे मैम ट्रू न्यूक्लियस का मतलब क्या है, तो वो वाला nucleus which is surrounded by या बाउंडेड बाय न्यूक्लियर एनवेलप, यानी कि हमारे पास कुछ ऐसे सेल्स भी होते हैं जिनके न्यूक्लियस को बाउंड किया जाता है कैसे, न्यूक्लियर एनवेलप से, देखा ही हमने अभी अभी देखा है। वहीं दूसरी तरफ हमारे पास कुछ ऐसे सेल्स भी होते हैं जिनके न्यूक्लियस को कोई न्यूक्लियर एनवेलप सराउंड नहीं करती है, मतलब वो ऐसे ही पड़े रहते हैं। उनका जो भाई न्यूक्लियस के अंदर मेन क्या है, क्रोमेटिन मटेरियल है, तो अगर न्यूक्लियस को सराउंड करने वाली साइटोप्लाज्म से सेपरेट करने वाली न्यूक्लियर एनवेलप ही नहीं होगी तो क्या होगा, न्यूक्लियस का जो क्रोमेटिन मटेरियल है ना वो ऐसा फैला रहेगा पूरे सेल में। तो वो वाले सेल जिनके न्यूक्लियस को सराउंड करने वाली न्यूक्लियर एनवेलप होती है उसे हम क्या कहते हैं, यूकैरियोटिक सेल कहते हैं, और जिनमें नहीं होती है उनको हम कहते हैं प्रोकैरियोटिक सेल। ठीक है, ओके। अब इसके बाद में क्या है, लास्ट एक छोटा सा कंसेप्ट है प्रोटोप्लाज्म का। ये प्रोटोप्लाज्म क्या होता है, all the living matter in a cell is called protoplasm. Protoplasm is a liquid substance which is present inside the cell membrane. अब हमको पता है कि भाई सेल के अंदर तो साइटोप्लाज्म भी होता है, न्यूक्लियस का न्यूक्लियोप्लाज्म भी होता है, तो प्रोटोप्लाज्म में हम बोलते हैं कि जो भी सेल के अंदर का जो लिक्विड सब्सटेंस है उसको हम कहते हैं protoplasm. Includes cytoplasm, nucleus and other organelles. Most of the protoplasm is made up of compounds of only four elements: carbon, hydrogen, nitrogen and oxygen. It also contains some other elements. Some of the compounds present in protoplasm are water, carbohydrates, protein, fats, nucleic acid and mineral salts. A unique combination of elements and compounds provide living nature to protoplasm. ठीक है, तो प्रोटोप्लाज्म होता क्या है बेसिकली, तो सेल के अंदर का जो फ्लूइड, जो लिविंग लिक्विड सब्सटेंस है, जो फ्लूइड सब्सटेंस है उसको हम क्या कहते हैं, प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। तो कई बार आपको किताबों में ये भी लिखा हुआ दिखाई देगा कि सेल मेम्ब्रेन क्या करती है, प्रोटोप्लाज्म को सराउंड करती है। तो प्रोटोप्लाज्म में तो हम बोलते हैं कि साइटोप्लाज्म भी आ रहा है, न्यूक्लियस का न्यूक्लियोप्लाज्म भी आ रहा है, पूरा का पूरा न्यूक्लियस आ रहा है, सेल ऑर्गेनल्स आ रहे हैं, है ना। तो न्यूक्लियस या आप ये बोल सकते हो कि सेल के प्रोटोप्लाज्म को सराउंड करने वाली क्या होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन। तो कंफ्यूज मत होना, प्रोटोप्लाज्म क्या होता है वो मैंने आपको समझा दिया है। ठीक है, तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही भाई। आज हमने साइटोप्लाज्म को डिस्कस किया है, हमने न्यूक्लियस को डिस्कस किया है। साइटोप्लाज्म में जैसे कि मैंने बता ही दिया आपको कि उसमें साइटोसोल होता है, है ना, और जो कि बना होता है नाइन्टी परसेंट वाटर का। इसके अलावा साइटोसोल की वजह से हम बोलते हैं कि साइटोप्लाज्म क्या है, एक सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स है हमारे सेल का। तो वो फ्लूइड नेचर क्यों है, क्योंकि उसके अंदर साइटोसोल, साइटोसोल क्यों है, उस मतलब साइटोसोल के कारण ही साइटोप्लाज्म के पास क्या है, एक उसका फ्लूइड नेचर है। तो क्यों है ऐसा, क्यों? क्योंकि साइटोसोल में प्रेजेंट होता है नाइन्टी परसेंट वाटर। तो इस पानी के कारण, नाइन्टी परसेंट वाटर के कारण जो कि साइटोसोल में है, इस साइटोसोल के कारण हम बोलते हैं कि साइटोप्लाज्म कैसा हो जाता है, सेमी फ्लूइड हो जाता है नेचर में।
ठीक है, बाकी रॉ मटेरियल्स का क्या है, ये एक स्टोर हाउस है जहाँ जिस चीज़ को, जिस प्रोसेस में, मेटाबॉलिक प्रोसेस में रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ेगी वहाँ साइटोप्लाज्म उसको सप्लाई कर देगा, चाहे वो न्यूक्लियस के अंदर हो रही हो या साइटोप्लाज्म के अंदर ही हो रही हो। साइटोप्लाज्म के लिए हम बोलते हैं कि ये मेन सीट होती है किसकी, मेटाबॉलिक प्रोसेसेस की, कि जो भी केमिकल रिएक्शंस हो रही हैं सेल के अंदर वो मोस्टली कहाँ होती हैं, साइटोप्लाज्म में ही होती हैं। ठीक है, तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम अपने नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे एंड मोस्ट प्रोबेबली वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे किसको, सेल वॉल को। लेकिन उसके पहले आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है और टाइप करना है Magnet Brains डॉट कॉम। जैसे ही टाइप करोगे उसको सर्च करना, सर्च करने के बाद हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है Magnet Brains डॉट कॉम वो खुल जाएगी, उसको खोलना। जैसे ही खोलोगे तो आपके सामने ये एक पेज आ जाएगा जिसपे लिखा रहेगा था magnet brains education platform. इस पेज को जब आप और एक्सप्लोर करोगे, स्क्रॉल करोगे तो आपके सामने ऑप्शन आएगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का। यहाँ पे आपको क्लास ट्वेल्थ से लेकर के क्लास फर्स्ट तक के सभी कोर्सेज होंगे क्या अवेलेबल। ठीक है, अब आपको क्या करना है, सपोज class 8 science देखना है तो आप क्या करोगे, class 8 science की जाके टॉपिक पे, मतलब जो, अ, अ, वो आ रहा है आपके पास ऑप्शन, उस पर आप क्लिक करोगे। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे ये खुल जाएगा कि class 8 science video tutorial by Vibhuti Khare. फिर सपोज यहाँ पे आपको देखना है क्या, chapter 1 crop production and management, तो आ, यहाँ पे आपको सभी, अ, वीडियोस, चैप्टर्स के जो वीडियोस हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है, फर्स्ट चैप्टर आपको यहाँ पे देखना है जिसके कितने लेक्चर्स हैं, 14 लेक्चर्स हैं। अब आपको सपोज ये चैप्टर शुरुआत से देखना है तो आप क्या करोगे, इसको टैप करोगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट का जो फर्स्ट, अ, लेक्चर है इंट्रोडक्शन वाला वो खुल जाएगा। कुछ इस तरीके से आप आगे के लेक्चर्स भी देख सकते हो, पूरे के पूरे लेक्चर्स और पूरे के पूरे चैप्टर्स भी आप देख सकते हो कुछ इसी तरीके से। तो यहाँ पे जो आपको प्रॉब्लम होती है ना कि मैम प्लेलिस्ट नहीं मिल रही यूट्यूब पे, या मिल भी गई तो उसमें जो वीडियो का जो सीक्वेंस है वो गड़बड़ है, तो यहाँ पे ऐसे आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। बाकायदा यहाँ पे आपको जो है ना, अ, सभी जितने भी चैप्टर्स हम अभी तक हमने बनाए हैं, सभी चैप्टर्स के जितने भी लेक्चर्स हैं वो एकदम प्रॉपरली सीक्वेंस में अरेंज्ड मिलते हैं। प्लस यहाँ पे आपको सभी, अ, नोट्स भी जो है ना अवेलेबल हो जाते हैं, सभी टॉपिक्स यहाँ पे आपको नोट्स भी होते हैं अवेलेबल। सो, अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक do visit our official website Magnet Brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.